तोड़ा है भरोसा, धोका दिया है, हमने तो किया था भरोसा, तेरे महीने अंदोलन करने के बाद, हमने उनकी लिखित बात पर भरोसा किया था, भरोसा तोड़ा किस ने, मोदी ने, धोके बाज निकला को, मोदी, मोदी गद्दार नहीं है, मोदी गद्दार नहीं है, अगर अगर गद्दार नहीं है तो हम यह कहने आए होस में आजा कि किसानों से किया वादा पूरा कर ले वर्नाब के दिल्ली संसाद तेक्टरों के बंफर मजबूत एरे गेरे बैरिकेटिंग तो क्या हो गया कितनी कितनी फोर्स है दो लाक दस लाक बीस लाक और 135 करोड सतर परसेंट किसान पालों मारें अरे यार इनको छोड़ तू यह तो इसमें तो मारे बालक है हम ने अंगरे जोगनी बक्सा मार एक लाक बत्तीस हजार की सहाधत दी थी अंग्रेजों के उसमें देश आजाद करा के छोड़ा था और यह आजादी की दूसरी लड़ाई है जितनी सहाधत चाहिए सरकार को खुली छूट है सब सहाधत देने को तैयार है लेकिन देश के दूसरी आजादी दिला करके रहेंगे अगर अम्रत महुत्सव होता तो एक बच्चा आठ साल का पानी पीने पर उसकी हत्या नहीं होती अम्रत महुत्सव में नहीं हो सकती एक बाप एक सब्सक्राइब चले गए फिर राजनितिक पार्टियों पर देश का लोग तो भी जुकाना चाहते हैं सुन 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 एक मिनट सुन बर्खास्त कर दो वह तो पावर केंद्र में बर्खास्त करो उसे मुख्यमंत्री को जातिवाद फैलाता है दूसरी चीज एक बाप अपन अम्रतकाल हैं क्या फिर डरने की बात कर रहा है यह रोस है यह दर्द है उस बाप का दुनिया का सबसे बड़ा बोज क्या होता है बाप के कंदे पर बेटे का जना जा एंबुलेंस तायर भश्ट होके वहां खड़ी है अगर एंबुलेंस होती तो 20 किलो मीटर बाप अपने बेटे की लाज को लेकर के कंदे पर नहीं जाता कानून विवस्ता होती अरे सब्सक्राइब करना चाहिए और यह विपक्स से करते हैं पूरी बात यह किसान कौम हमेशा सरकार के विपक्ष में तो रही जिस दिन इसकी सरकार बन जाएगी अब उस दिन तो सत्ता पलट देगी यह वाले कहते हैं यह खालिस्तान कौन सा देश है कहां है इंदू दुनिया के किसी नक्से में खालिस्तान दिखा दे अब वर्ना उसके मूँ पर जुत्ता मार जो कह रहा है अब हर जनता उसे दोडाती तो उसे भड़वा मीडिया वी तो जनता ही कहती है और देख बिहार में वह और आंजना ओम मोधी कैसी खड़ी-खड़ी लखा रही थी क्यों कह रहा कैसे हो ज़े कि कश्या मोधी को अपना बा तुम्हीं तो कहती है मोधी देश का बाप है तो फिर उसका भी बाप है तो आंजना हो मोधी हो गया उसका नाम दूसरी चीज एक वह थूखता भारत है बंबाई नहीं जा पाया था जब पुलिस वारे पकड़कर लेंगे थे ऐसे भगरत ऐसे क्या अजी उनके बाप की इम तो अब यह बताईए कि अब क्या करेंगे यहां पर आप आगए हैं दुबारा से यहां पर बैठ गए आके राजनीती करने आजाते हैं बार बार क्या राजनीती है यह चुनाव लड़ेगा नेता बनने वाले हैं कौन तो देखिए नेता तो इन्होंने बढ़ा रखा इन् यह बड़े हैं यह अपने बीटे को आगे बढ़ाएंगे तो उससे बरेता र यह कैते हैं अब यह कैसे लड़ें सरकार से लड rij μोच तो हम इत्यजाने थी तो हम विस्पोड़ी सिक्षा इन्होंने देदी तो उस शिक्षा का फायदा सब को देना पड़े गा तो इसे में कहते हैं जब देश का परदानमंत्री आनपड होक है जो ऐसे हैं बिल्गुल अंगुठा चाप वे देश में कानून बनाते हैं संसद में बैठके तो यह किसान है अपनी बात कहने आया है तो यार हम कहारे उसे लेलेब बावपस आजंगाा हो तो यो तो ने दामते accept या जो तिरी संसद ने दामते किया जो तेरी कमेटी ने दामते kiya वो दाम हमारा देदे उससे कम पर झो कर दे उसे किमत 6000 कर दे अरे रेट तू तै करता है कि हम कहले उसी रेट को कंपल सरी कर दें बता हमने क्या मांग लिया पहले भी किते ना फिर उड़ गई देखिए सरकार ने लिखित में वादा किया और वह वादे से मुकर गई तो क्या करें अब बार बार आंदोनन करोगे वार ऐसी साधत होगे देखे भाईया जब देश की आजादी के लिए लड़े थे न ये इनके पुर्खे समके तो बहुत साधत दी ती तो देश जितनी साधत मांगेगा इतिहास है इतिहास उठाके देख लेना इस पगडी से ज्यादा ना दे खालिस्तानी हम टुकडे टुकडे गैंग हम मवाली हम भेड़ी हम दरिंदे हम खूब कहलो हम तो सर्सों का तेल हुआ पैदा सारे सरीर पर लगा के हम है तो खूब फैक लो मारे चिपक्ति ना रपट पके निच्छे चली जा जा नुच्छे नाडी में चली जा तब क्या करो पर एक चीज का ध्यान रख हैं जो हमें इन अउपादियों से नवाज रहें जिद दिन महारा बस चल गया एक कब बदला लेंगे चलेगा रहे बारे साल में तो कूड़ी के दिन भी बावडिया में जब देश की आजादी की लड़ाई होई थी 90 साल लगे थे देख रहे हैं हमारा अभी कितना लगेगा हम भी देखना चाहरते हैं कि सरकार में दम जादा है यह किसान में की हिम्मत जादा क्या कोन कह रहा सरकार को बता दियो किसान और घोड़ा कदी बुड़ा ना होता है अगनीवीर किसकी है कोई नेता का बच्चा जाता है कि सेना में या कोई बिरुकेट का जाता है अच्छा बेटे अगर आपको दस दिन भूका रखके और सामने सूकी रोटी रख दूं तो तुम्हें वो भी भोजन लगेगा बड़ा पकवान तो जब तीन साल से सेना की भरती नहीं निकली और जिनके सीने में एक दर्द है एक चाहत है कि वर्दी पहननी है तो वो जाए चार साल में क्या होता है देखेंगे अरे फारम भरने की बात नहीं कर रहा हूं मैं कर रहा हूं नोकरी कितनी है साड़े तीन हजार तो यह देखो कितनी बड़ी महा बेरोजगारी देश के अंदर है का आए वहां पर बोल रहे हैं सिक्वार्टी गाइड के लिए भाजपा उपका रही है देखिए जो कह रहा था वो खुदगार्ड के काबिल नहीं यह तो भारत का समविधान है कि उसे संसद बना दिया इक गलती तो हमारी है और उसी गलती के हमने नालायकों की सरकार बना दी गद्दारों की सरकार बना दी तभी तो हम सडकों पड़े तो जेल में है और बाप सरकार में है तो यह बात मोधी से कुछ हो कि देश किसानों का अपरादी तेरी बराबर में कैसे बैठा है यह तो मोधी जवाब दे सकता है मैं क्या दूब हम मांगी तो कर सकते हैं आंदोलन कर सकते हैं आदेश करना तो सरकार का कान तो हम अपने अधिकारों के लिए लड़ते रहेंगे सरकार के जो मन में आये करती रहें एक दिन हमारा भी आएगा और एक एक चीज का हिसाब मोदी जी यहीं दे करके जाना पड़ेगा अब भरोसा नहीं है अब भरोसा आपके लिए कानून लाते हैं और आप लोग जो है देखिए अगर भरोसा होता तोड़ा है भरोसा धोका दिया है हमने तो किया था भरोसा तेरे महीने अंदोलन करने के बाद हमने उनकी लिखित बात पर भरोसा किया था भरोसा तोड़ा किसन प्रदान मंसी देश को कि एक फिर वही बात है मैं परदान मंतरी पद का सम्मान करता हूंै मेने कहा है गद्दार है तो परदान मंतरी आई जो मुतमकर दे में मोडि ञद्दार नहीं है अगर गद्धार नहीं तो पैसा लेकर निरोह भागा कैसे कैसे बगा तर यह नीरोहुमोदी पैसा लेकर मैंfallen चीटाप पना पट कर्या से मैंने के घर घर कर अब all आइ उसका यह लड़ी और एन तर जहासे यह लिख ले आज कह रहा हूं यह ताव बेतली का लोटा रही है जब इतना अच्छा बढ़िया बोल लेते हैं तो लड़ना चाहिए क्यों यह फिर यह मुझे भी डंडे में जंडा मजबूत लेकर दग्याओंगे क्योंकि जो भी संसद में पहुंच जाता है वो नालायक हो जाता है दो के बाज हो जाता है R बहुत बहुत शुक्रिया तभी हमारे साथ धे हरेंद्र ताउ तो उन्होंने आच जो है समा भाहन दिया है किस तरीके से उन्होंने बातों को अपनी रखा है और बिल्कुल भी जो है उन्होंने एक तरीके से बातों को रखा किस तरीके से किसानों के साथ अन्याय हो रहा है किस तरीके से आजाय मिश्रिटैनी जो आज तक जो है उसका बेटा अभी जेल में है लेकिन उसके बार जो हैं के पिता जी अभी तक भार है केंद्रिय मंत्री हैं लेकिन आप देखिए लगातार जो इनकी मांगे है वो MSP कानून को लेकर भी है लगातार जो इनकी मांगे है फसल को लेकर है लगातार जो इनकी मांगे है जो अगनी पत जैसी योजना लाई गई ह मोदी के द्वारा वो भी इन्होंने अपनी मांग पत्र में दिया है आप देख सकते हैं कितनी तादायत में यहां पर जो है किसान भाई लोग जुटे हैं पंजाब से हर्याना से यूपी से मध्यपरदेश से जगे जगे से यहां पर सभी लोग यहां पर मौजूद हैं तो सो करते हैं यहां पर लगातार यहां पर लोग मौजूद है तो आप इसी के साथ देखते हैं यह जनित आवाज में स्वयोगी धर्मेंदी के साथ में पूजा जंतर मंतर दिल्ली